आज देश के एक प्रमुख अंग्रेजी समाचार पत्र में देश के वरिष्ट सेवा निवर्त आईपीएस अधिकारी ने एक आठिकिल लिखा है जो उन्होंने वर्तमान समय में विश्व में सुरक्षा को लेकर हो रही गतिविदियों और भारत पर उसके पढ़ने वाले प्रभाव की तरफ ध्यान आकृष्ट किया है आप सभी को ज्यात है कि एक देड़ वर्ष पूर्व जापान के पूर्व प्रधान मंत्री शिंजो एबे जी की एक राजनेतिक कारिक्रम में हत्या हुई चंद दिन पूर्व अमेरिका में राष्ट पदिपत के पृत्याशी दोनल्ड ट्रम के उपर हत्या का अटेम्ट हुआ जिसमें वो बाल-बाल बचे उनका कहना है कि इस प्रकार की प्रवतियां जो हिंसा और हत्या को उक्साती हैं ये कहीं न कहीं उन बयानों से प्यरित हो जाती हैं जहां राजनेतिक दल अपने तातकालिक राजनेतिक स्वार्थ में शौट टर्म पुलिटिकल बेनिफिट के लिए हिंसा और हत्या के शब्दों का प्रियोग करना चाहते हैं एक दुखरद परंतु चिंता जनक बात ये है कि प्रधान मंत्री श्री नरेंद्र मोदी जी के विरुद्ध इस प्रकार के शब्दों का प्रियोग और मैं साफ शब्दों में कहूंगा हिंसा के लिए उकसाने वाली भाषा निरंतर प्रियोग की जा रही है अभी आपको ध्यान हो कॉंग्रेस के नेता पृतिपक्ष राहूल गांधी जी ने चुनाओ परचार के दौरान पिछले वर्ष कई बार अपमान जनक शैली में मोदी जी के लिए मारना डंडे मारना इत्यादी शब्दों का प्रियोग किया यहां तक उन्होंने बोला कि अगर काफिले पे कुछ फेका गया तो कुछ और फेका जा सकता यानि फेका जाना डर के समाप्त होने का प्रतिचा इसका मतलब कि किसी भी नेता के काफिले के उपर कुछ भी होना चाहिए याद करिए कि जिस समय प्रधान मिंत्री जी पंजाब के दोरे पे गए थे 2021 में जिस धंग से उनके सुरक्षा घेरे को तोर कर उनकी सुरक्षा के लिए एक बहुत खतरनाक इर्थिती का निर्मान किया गया था और इतना ही नहीं है हम बहुत शाफ सब्दों में कहना चाहेंगे कि मौत और हिंसा जैसे शब्दों का प्रियोग बयानों में नहीं होना चाहिए क्या ये सत्य नहीं है कि कॉंग्रेस के कई वरिष्ट नेताओं ने मोधी जी के लिए इस प्रकार की मौत और उस प्रकार की मौत जैसे शब्दों का प्रयोग किया छुटवईये नेता नहीं थे कॉंग्रेस के पूर्व केंद्रिय मंत्री जैसे लोग थे क्या कबर खुदेगी मर जा जैसे शब्दों का प्रयोग किया गया सर फोर देंगे ऐसे शब्दों का प्रयोग किया गया और ये बात सिर्फ आज की नहीं है ये विगत लंबे समय से चली आ रही है मोधी जी के लिए जिन लोगों ने बोटी-बोटी काटने से शब्दों का प्रयोग किया वो दूसरी पार्टी से लाकर आज कॉंग्रेस पार्टी के सांसद बन चुक है और मैं ये भी बात दुख के साथ और गंबीरता के साथ कहना चाओंगा किसी नेता के लिए मौत के शब्द का प्रयोग सबसे पहले 2007 में सुरिया गांधी जी ने मौत के सौधागर शब्द के रूप में किया था हमने कभी जब आपात काल में सम्विधान की हत्या हो गई थी तब भी कभी स्वीमती इंद्रा गांधी जी की मौत की कामना या मौत जैसे शब्द का प्रयोग नहीं किया था और मैं ये भी बताना चाहता हूँ कि ये राजनीती राश्टी सुरक्षा के खिलवार के साथ बहुत लंबे समय से होती आ रही है मैं आप सब का ध्यान ये भी आकरष्ट करना चाहूँगा कि जब कॉंग्रेस सत्ता में थी तो भारत के ये नहीं दुनिया की इन्वेस्टिगेटिव हिस्टी का एक विचित रुदारण है इश्रच जहां के से जहां उस समय ततकालीन सरकार की दो एजन्सी इंटेलिजन्स बीरो और सी बी आई दोनों ने कहा कि इश्रच जहां टेरिस्ट है जैसे ही पता चला कि उसका निशाना ततकालीन गुजरात के बुख्यमंत्री और आज की हमारे प्रदान मंत्री शी नरेंडर मोदी जी थे अचानक सी बी आई ने अतना हलक नमा बदल दिया और कहां टेरिस्ट नहीं है वो तो मासूम है भारत के इतिहास में कभी यूटन लेने का कोई उधारण नहीं मौजूद और आप सब को ध्यान होगा कि जब हमारी सरकार आई और इश्रच जहां मामले की फाइल तलब की गई तो पता चला फाइल गायर और सम्मंदित अधिकारियों के बयान है कि उन लोगों ने फाइल के उपर ऐसा कुछ नहीं लिखा था केवल तत कालीन ग्रहमंत्री ने चिदंबरम साहब ने अपने आप पो नोट चेंड किया था ये इंपोर्टन नहीं है उससे बड़ी बात ये है कि CBI ने अपने स्टेंड चेंड कर दिया था मगर IB ने स्टेंड चेंड नहीं किया था यानि IB पहले भी मान नहीं थी कि इश्रत जहां टर्रिस्त है गर बाद नहीं मान नहीं थी मगर बाद में करने लगी नहीं है और था दुनिया के इतिहास का इकलता उधारन जहां एक ही सरकार की दो एजनसी एक दूसरे के खिलाफ खड़ी है एक एजनसी कह रही है कि टेर्रिस्ट है अमुक्वेक्त ये करे नहीं क्यों चूंकि प्रधान मंत्रीशी नरेंद्र मोदी जी की हत्या के इरादे से चाते हुए किसी टेर्रिस्ट को बचाओ देने के लिए कवर फाइर देने के लिए किस सीमा तक जाए जा सकता है ये उसका दुख़द उधारन है आप सबको याद हो 24 अक्टूबर 2013 को पटना की रैली में सीरियल ब्लास्ट हुए कॉंग्रेस की केंदर में सरकार थी पूछना चाहता हूं क्या सुरक्षा वर्वस्था थी दरीद मुदीजी को जेट प्लस सिक्यूरिटी थी और उसी सवा में हमारे तब कालिन राष्टी अद्यक्ष और वरतमान रक्षा मंतरी राजना सिंगी भी थे उनके पास भी जेट प्लस सिक्यूरिटी की दो दो नेता जिनके बाद जेट प्लस सिक्यूरिटी और उसके लिए केंद्रिये सरकार ने क्या विवस्था की थी इस लिए सुरक्षा और नेताओं की जान की कीमत पर आजने थी होने चीए इसके उलट हम बताते हैं राउल गानी जी की यात्रा निकली उनके बाद जेट प्लस सिक्यूरिटी है कश्मीर में आप सब ने देखा कि कितने मधुर मनो भावों के साथ भाईया और वहन बर्थ के गोलों के साथ खेल लए थे उस समयदंशील जगह पर कि इन सरकार ने विवस्ता सुनिश्यत की मणिपुर जैसी जगह पे जहां इतना समयदंशील है उनकी यात्रा निकली और पूरा रूट सेनेटाइज करना उस सारी विवस्ता सुनिश्यत की गई इसलिए मैं कहना चाहता हूं कि भारत की राजनीती में राजनीती अपनी गए है मगर प्रधान मंत्री श्री नरिंद्र मोधी जी के विरुद्ध जो राहूल गांजी ने शब्दों बोला था संसर में मैं आद दिलाना चाहता हूं हिंसा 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 हिंसे जैसे शब्दों का प्रियोग बंद होना चाहिए दुनिया में इसके उधारण दिख रहे हैं भारत में इसके परिणाम खतरनाक हो सकते हैं यदि आप लोगसभा में नेता पृतिपक्ष बने हैं वैसे तो आप सबने सुना होगा जीत का जश्न होता है जीत का उत्सा है मगर यहां हार का उत्सा है तो उस हार के उच्छामे मैं कहूंगा उच्छा से उच्छंकलता से उच्छंकलता से उच्छंकलता की तरफ मज जाईए परिपकुता का परदर्शन करिए इसलिए मैं पुलह जहां से मैंने प्रारंब किया था वही पे सभी राजनितिक दलों से आग्रए करता हूं कि हिंसा और हत्या जैसे शब्दों का प्रयोग किसी के प्रथी आक्रमन, मारना, पीठना, कब्र खुदेगी जैसे शब्दों का प्रयोग बंद होना चाहिए चूखी याद रखना चाहिए कि लगेगी आग तो आएंगे घर सभी जद में यहाँ पे सिर्फ हमारा मकान थोड़ी है तो मैं सभी दलों से या आग्रे करता हूँ विशेश कर कॉंग्रेस पार्टी से प्रणमंत्रीशी नरेन मोढ़ी जी के प्रति आपके मन में एक similarity complex है आप एहसास कमतरी से वावस्ता है आपके मन में ईर्षा है आपके मन में द्वेश है आपके मन में कुंठा है मगर उस कुंठा को हिन्सा और मौट जैसे शब्दों तक ले जाने से बचिए अनिता मैं एक पंक्ति के साथ समाप्त करना चाहता हूँ जो सभी नेताओं के लिए जो मोदी जी के लिए नफरत रखना चाहते हैं उन्हें ध्यान रखना चाहिए कि देश के सवहाद वातावरण में कोई प्रोवोकिंग बात नहीं करनी चाहिए कि कागस का है लिबास चरागों का शहर है कागस का है लिबास चरागों का शहर है चलना समल समल के चूंकि तुम नशे में हो तो यह हार के उत्सा के नशे से पा जाईए और समस्दारी के साथ आचरण दिखाईए तन्यवाद